बच्चे को स्कूटी पर लेकर दुकान पहुजी इस महिला को क्या पता कि कुछ देर बाद ही उसके साथ लूट होने वाली है जैसे ही ये महिला दुकान पर आती है, चहरा कवर किया हुआ ये बदमाज भी दुकान पर आ जाता है सामान खरीदने के लिए पैसे देता है लेकिन खरीददारी तो एक बहाना है इस बदमाश की नजर तो महिला पर है दुकानदार और महिला को तो यही लगता है कि ये आम कराहक है जो सामान खरीदने आया है लेकिन ये बदमाश बार-बार इस महिला को घूरता रहता है इसकी नजर महिला के गले में पहनी सोने की चेन पर पड़ती है महिला का पूरा ध्यान बच्चे पर है उसे बिलकुल अंदाजा नहीं है कि ये शक्स उसे ताड रहा है ये बदमाश दुकान से थोड़ा दूर होकर खड़ा हो जाता है और इंतजार करता है मौके का थोड़ी दिर बाद सिगरेट निकालता है और दुकानदार से लाइटर मांगता है सिगरेट चला कर साइड में खड़ा होकर पीने लगता है इसके कुछ सेकेंड बाद ही सही मौका देख कर ये महिला के गले से चेन खीच कर भाग जाता है ये देख महिला तुरंथ स्कूटी से नीचे उदरती है बच्चे को स्कूटी पर छोड़ कर चोर के पीछे दौने लगती है चोर इतना तेज दौरता है कि उसे कोई नहीं पकड़ पाता इस दौरान महिला की खलती ये रहती है कि वो अपने बच्चे को स्कूटी पर ही छोड़ कर चोर के पीछे चली जाती है कनीमत ये रही कि बच्चे के साथ कोई हादसा नहीं हुआ ये पूरी घटना दुकान में माजूद CCTV कैमरे में कैद हो जाती है ये मामला राजस्थान के बीकानेर का है यहां के भीर भार वाले इलाके में दिन दहाडे चेन स्नैचिंग की ये घटना हुई जिसने बीकानेर पुलिस के लिए एक नया चैलेंज खड़ा कर दिया घटना शुक्रवार दो पहर की है जब फातिमा नाम की ये महिला बच्चे के साथ दुकान पर पहुँचती है तभी एक बदमाश उसके गले से चेन खीच कर फरार हो जाता है घटना की जानकारी कोतवाली पुलिस को दी गई सीयो सिटी दीबचन मौके पर पहुँचे पुलिस ने सीसी टीवी फुटेज के आधार पर जिले की पुलिस को एक्ट्यू कर दिया इसके अलावा अलग-अलग जगहों पर लगे सीसी टीवी फुटेज भी देखे गए पुलिस इस आरोपी की तलाश कर रही है हुआ सेटी है जयए लेल जावाँ केक demographic वावा इस ही